नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Ziva Study पर। तो जो पीटीटी 2020 का दो साल वाला रिजल्ट कल जारी जारी कर दिया गया। तो अब बात करते हैं कि जो कट ऑफ है उस वो तो क्या है, कोई फिक्स कट ऑफ रहती नहीं है, फिर भी आप सेफ स्कोर देखना चाहते हो तो वीडियो आप चैनल पर जाकर देख सकते हो, कट ऑफ नाम से वीडियो वो जाकर देख सकते हो। ठीक है, अब इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो सरकारी कॉलेज है, गवर्नमेंट कॉलेज है, वो कितने नंबर तक मिल सकती है, पूरे राजस्थान में कितनी गवर्नमेंट कॉलेज है और फीस क्या होती है। ठीक है, गवर्नमेंट कॉलेज में फ़ीस क्या होती है, प्राइवेट कॉलेज में फ़ीस क्या होती है, वो सब जानने की कोशिश करेंगे। मैंने जितनी भी जानकारी किसी से प्राप्त की है वो मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो। उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ठीक है, तो बात करते हैं गवर्नमेंट कॉलेज की। तो गवर्नमेंट कॉलेज का सबसे पहले हम संख्या की बात करें तो पूरे राजस्थान में आपको अधिकतम ज़्यादा से ज़्यादा दस, आठ से दस गवर्नमेंट कॉलेज ही मिलेगी। ठीक है, आठ से दस गवर्नमेंट कॉलेज ही मिलेगी, पूरे राजस्थान की बात कर रहा हूँ मैं। क्यों? क्योंकि संभाग स्तर पर एक ही कॉलेज होती है। ठीक है, जैसे हमारे संभाग है बीकानेर संभाग, तो उसमें चार ज़िले आते हैं। ठीक है, चार ज़िलों पर सिर्फ बीकानेर में एक कॉलेज है, बाकी कहीं कॉलेज नहीं है। बीकानेर में कॉलेज है, फिर चूरू और गंगानगर, हनुमानगढ़, यहाँ पर कोई कॉलेज नहीं है, गवर्नमेंट कॉलेज की बात कर रहा हूँ मैं। ठीक है, तो गवर्नमेंट कॉलेजों की संख्या पूरे राजस्थान में हर संभाग में एक मान के चलें तो सात और किसी किसी संभाग में दो भी हो सकती है, तो अधिकतम दस हो सकती है गवर्नमेंट कॉलेजों की संख्या। ठीक है, अब बात करते हैं कि कितने नंबर से ऊपर वालों का वहाँ पर एडमिशन हो सकता है और दूसरी बात कि वहाँ पर फीस का क्या स्ट्रक्चर रहता है। तो उसमें कुछ शर्तें होती हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। पहले तो कट ऑफ की बात करें तो आप जब आर्ट में, अगर आपके आर्ट्स में 450 प्लस नंबर है तो आप ज़रूर क्या है कॉलेज फिल करें। ठीक है, अगर आपके 450 प्लस नंबर है तो आप ज़रूर कॉलेज फिल करें, गवर्नमेंट कॉलेज। ठीक है, और साइंस में अगर आपके 460-70 से ऊपर है तो आप गवर्नमेंट कॉलेज चूज़ कर सकते हो। ठीक है, अगर थोड़े बहुत कम भी है 10-15 नंबर तो भी आप अपनी जो काउंसलिंग है उसमें जो कॉलेज चूज़ करोगे उसमें गवर्नमेंट कॉलेज को भी जगह दे सकते हो। ठीक है, अब बात करते हैं कि वहाँ पर फीस का क्या स्ट्रक्चर रहता है। तो एक प्राइवेट कॉलेज में फ़ीस का क्या स्ट्रक्चर रहता है। प्राइवेट कॉलेज में सत्ताईस हज़ार रुपये लगते हैं आपके हर साल। ठीक है, यानी दो साल के चौवन हज़ार रुपये लग जाते हैं। ठीक, अब बात करें गवर्नमेंट कॉलेज की, तो गवर्नमेंट कॉलेज में आपको ये फ़ीस वापस मिल जाती है लगभग पूरी की पूरी। ठीक है, लगभग दोनों साल का मिलाकर दो तीन हज़ार रुपये का खर्चा आता है बीएड की फ़ीस का। ठीक है, बाकी जो पैसे होते हैं वो वापस मिल जाते हैं आपको। चौपन हज़ार में से मात्र दो तीन हज़ार रुपये का खर्चा आता है। ठीक है, ये जानकारी मैंने किसी जिसका एडमिशन हो रखा है बीकानेर कॉलेज में उससे ली है। तो दो हज़ार से तीन हज़ार रुपये का खर्चा आता है उसका फीस का खर्चा। ठीक है, वरना अगर आप प्राइवेट कॉलेज से करते हो तो आपके चौपन हज़ार रुपये दो साल के लगते हैं। ठीक है, फीस के। अब बात करते हैं क्या शर्तें होती है। हर किसी को वापस नहीं मिलती फीस, किस किस को वापस मिलती है तो उसकी शर्तें होती है। एक तो जो सालाना आय है, जो अपने माता पिता की सालाना आय आठ लाख से कम होनी चाहिए, ठीक है, 8 लाख से कम होनी चाहिए माता पिता की वार्षिक आय, ठीक है। दूसरा, माता और पिता दोनों क्या है, गवर्नमेंट जॉब में नहीं होने चाहिए, ठीक है, कोई एक हो तो चलेगा लेकिन दोनों साथ में गवर्नमेंट जॉब में नहीं होने चाहिए। तो ये दो शर्तें हैं और बाकी को और भी शर्तें हैं, लेकिन हाँ एक बात, अगर आप चाहे किसी भी कैटेगरी से हो, चाहे जनरल से हो, चाहे ओबीसी से हो, चाहे एससी एसटी से हो, गवर्नमेंट कॉलेज में अगर एडमिशन होता है तो आपको फीस वापस मिलेगी, ठीक है। बस जो आय है, सालाना आय, वो आपकी 8 लाख से कम होनी चाहिए और माता पिता दोनों सरकारी सेवा में नहीं होने चाहिए। और गवर्नमेंट कॉलेज मात्र 10, अधिकतम 10 हो सकती है, ठीक है, 10 से कम कम ही कॉलेज है पूरे राजस्थान में, ठीक। वो भी क्या है, हर एक संभाग स्तर पर एक कॉलेज है। तो आप लिस्ट तो अभी क्या है गवर्नमेंट कॉलेज की नहीं है, क्योंकि कल या परसों तक जब काउंसलिंग स्टार्ट होगी तब लिस्ट डाल दी जाएगी, उसमें आप देख पाओगे खुद भी, यहाँ पर आपको लिस्ट आ जाएगी कहीं ना कहीं, ठीक है। तो ये रहता है सरकारी कॉलेज का सिस्टम, ठीक है। वहाँ पर फीस आपको चाहे किसी भी कैटेगरी से हो वापस मिल जाती है, लेकिन कुछ शर्तें होती है जो मैंने आपको बता दी है। तो आप किसी भी प्रकार की कोई भी अपडेट पानी हो आपको तो Ziva Study को सब्सक्राइब करें, मैं समय समय पर आपको अवगत कराता रहूँगा। धन्यवाद, बने रहें Ziva Study के साथ।